आज मैं आप सबके साथ शेयर करेंगे kundru की सब्जी मसालेदार। तो चलिए मसालेदार का बहुत ही टेस्टी बनाएंगे, बिल्कुल आसान तरीके से। एक पाव कुंदरू में पूरे घर परिवार के लिए बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें एक पाव कुंदरू लेना है और इसे अच्छे से धो लेना है। तो सबसे पहले किनारे किनारे इस तरीके से हमें कटिंग कर लेना है और इसे चार भागों में हमें कटिंग करना है, पूरा अलग नहीं करना है। इस तरीके से थोड़ा सा हमें नीचे के तरफ रोक देना है। तो इस तरीके से कटिंग कर लेते हैं। तो जितने भी कुंदरू हैं हमने इसी तरीके से कटिंग कर लिए हैं। अब हमें एक कढ़ाई लेना है, सरसों का तेल डालेंगे। तेल हमें दो चम्मच ही डालना है। सबसे पहले हम कुंदरू को फ्राई करेंगे। तो इसमें स्वाद अनुसार नमक और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर ज़रूर डाल दें। इससे क्या होगा, कुंदरू बहुत जल्दी पकेगा भी और इसका नमक और हल्दी अंदर तक फ्लेवर भी चला जाएगा। तो चलिए इसे हम फ्राई होने देते हैं ढककर। तो लगभग इसे पाँच मिनट फ्राई होने में लगेगा ही। तो चलिए ये पाँच मिनट हो गया है, फिर भी अभी अच्छे से फ्राई नहीं हुआ है। तो दो मिनट फ्राई और इसे करते हैं। तो दो मिनट हो गए हैं और अच्छे से फ्राई हो गया है। कढ़ाई से निकाल देना है। फिर हमें सरसों का तेल डालना है। आधा टीस्पून इसमें जीरा ऐड करना है। हल्का सा ब्राउन हो जाए तो एक कप बारीक कटा हुआ इसमें प्याज है। अच्छे तरीके से प्याज ब्राउन हो गया है। तो अब इसमें मीडियम साइज़ का टमाटर कटा हुआ इसे भी ऐड करेंगे और अच्छे से भून लेते हैं। तो चलिए अब हम मसाला देखते हैं। एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून हम इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, आधा टीस्पून इसमें चिली पाउडर। तो चलिए अब पानी डालकर मसालों को अच्छे तरीके से भून लेना है। तो चलिए मसाले अच्छे से भुन गए हैं। अब इसमें हम फ्राई किए हुआ जो कुंदरू रखे हैं इसे भी डाल देते हैं। मसालों के साथ इसे दो मिनट ज़रूर पकाएं, मीडियम लो फ्लेम करके, और इसे ढक कर पकाएं। तो चलिए दो मिनट हो गए हैं, मसालों के साथ इसे अच्छे से पका लिए हैं। फिर इसे हम मसालों के साथ अच्छे से भून लेने के बाद इसमें एक कप पानी ऐड कर रहे हैं। इसमें ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है। तो आधा चम्मच इसमें नमक डाल देते हैं। नमक पहले भी हम फ्राई किए हैं कुंदरू तभी डाले थे, तो देखकर ऐड करना है। तो इसे हम तीन मिनट ढककर पका लिए हैं गैस का फ्लेम मीडियम करके। तो अच्छे तरीके से तैयार हो गया kundru की सब्जी। एक बार हम चेक कर लेते हैं अच्छे से कुंदरू गल गया है या नहीं। तो देख सकते हैं कुंदरू बिल्कुल अच्छे तरीके से गल गया है, कोई कमी नहीं है।
तो पूरे तरीके से चेक कर लिए, अच्छे से पक गया है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं।
तो चलिए सर्व करते हैं ग्रेवी की कुंदरू वाली सब्जी। यदि आप सबको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और एक बार ज़रूर बनाएं इस रेसिपी को। फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में।